हाई दोस्तो मैं हुआश विशर्मा आप देख रहा है मेरा Green Garden चैनल आप लोगों को मेरा चैनल में श्रागत है दोस्तो आज का टापिक है How to Grow and Care गुलदाओदी फ्लावर प्लाइंट या शेवन्ती फ्लावर प्लाइंट कितना शंदर फ्लावर प्लावर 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 प्ल आप इसको कोई भी पॉट में लगाईए और बहुत ज़्यादा देख भल करने की जरूत नहीं होता है इसमें पानी भी बहुत ज़्यादा की जरूत नहीं होता है कौम पाने की आवशकता होता है और इसमें NPK 2020-2020 या 1919-1919 आधा चमच आधा लिटर पानी में डिसल्ब करके 15 दिन में एक बर आप दे दिजेगा तो देख लेना आपके पास जो फ्लावार का ग्रोथ है फ्लावार खिलने की जो इस्तिती है बहुत ही अच्छा रहेगा देखिए मेरा जो प्लाइंट है मैज 8 इंच पॉट में मेरा प्लाइंट लगा हुआ है बहुत ही शंदर ग्रोथ है इस प्लाइंट का मैं सरफ आधा चमच आधा लिटर पानी में डिसल्ब करके हर 15 दिन में एक बर देता हूँ और कोई चीज इसमें नहीं देते है हम दोस्तों देखिए आप लोगी शाम नहीं उसका रेजल्ट है बहुत ही शंदर ठंड की टाइम में इस फ्लावर आपके पास अगर नहीं है तो आपके पास कुछ भी नहीं है और एक चीज़ ध्यान डखना है अपने को दोस्तों यह पॉट देख रहे है इस पॉट को देख लिजी अच्छा से आट इंच का पॉट है लेकिन प्लांट इतना जदा है बहुत जदा घणा है तो इसकी अंदर संलाइट नहीं पोछ पाते है तो आप फूल संलाइट में रखने की कोशिश कीजिएगा तो इसमें धीरे-धीरे सं सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा आने वाला वीडियो आप तक तुरंत पहुचेगा आज के लिए यही तक है धन्नबाद देखने के लिए दस्तों जाएगे